मैं दो varsho se padh raha tha। इस सेंटेंस को इंग्लिश में जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो चलिए हम इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। दोस्तों, ये pastperfectcontinuoustense का अफर्मेटिव सेंटेंस है और ऐसे सेंटेंसेस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का नियम है, पहले सब्जेक्ट लिखते हैं और इस वाक्य में सब्जेक्ट क्या है, मैं। तो मैं को इंग्लिश में आई कहते हैं, तो पहले हम आई लिखेंगे, उसके बाद हैड बीन लिखना है। आई के बाद हैड बीन, उसके बाद V I N G. V I N G से मतलब है वर्ब के साथ I N G और इसमें वर्ब है पढ़ रहा था यानी पढ़ना। पढ़ना को इंग्लिश में रीड कहते हैं, रीड के साथ I N G तो हो जाएगा रीडिंग। उसके बाद दो varsho की मीनिंग लिखेंगे। varsho के लिए आप फॉर का प्रयोग करेंगे, फॉर टू इयर्स, ठीक है। मैं दो varsho se padh raha tha, इसकी इंग्लिश होती है I had been reading for two years. दोस्तों, यदि आपको कोई पॉइंट समझ में नहीं आया तो आप कमेंट कर देना, जैसे मुझे टाइम मिलेगा मैं आपके कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। Thanks for watching.